आप भी अपनी उम्र से 10 साल छोटे दिख सकते हो। आपकी स्किन बिल्कुल वाइटन होने वाली है, ब्राइटन होने वाली है और टाइटन होने वाली है। तो ये चीज़ जो आप देख रहे हो, ये आप अच्छे से जान चुके होंगे कि ये वाइट पर्ल एक्चुअली है क्या। तो इसे हम सबसे ज़्यादा व्रत में, अपने फास्ट में यूज़ करते हैं, पर आप ये नहीं जानते होंगे कि ये हमारी स्किन के लिए एक वरदान है। तो गाइस, वीडियो को बिना स्किप करें एंड तक ज़रूर वॉच करें। So without further delay let's get started. Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूँ Silky और आप देख रहे हो silky beauty. तो आज आपकी Silky आपके लिए जो रेमेडी लाई है ना, उसके लिए सबसे पहले आप एक मिक्सर का जार लोगे और नेक्स्ट जो हमने यहाँ पर वाइट पर्ल, एक्चुअली मैं अब आपको बता देती हूँ ये है क्या। तो ये है हमारी साबूदाना। साबूदाना मीन्स सागो, जिसे हम अपनी फास्ट पे यूज़ करते हैं ना, तो बस ये है। तो मैंने यहाँ पर एक छोटे से बॉल में साबूदाने को लिया, उसे मैंने मिक्सर ग्राइंडर में ट्रांसफ़र करके उसकी एक महीन सी बहुत फाइन यहाँ पर मैंने पाउडर रेडी कर लिया है। अब जो हम रेमेडी बनाने वाले हैं ना, वो इसी से बनने वाली है, क्योंकि ये आपके स्किन को इतनी फास्ट ग्लोइंग करने वाली है ना कि मुझे नहीं लगता है कि आज से पहले आपने इतनी इफ़ेक्टिव चीज़ यूज़ करी होगी। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर एक क्लीन बोल ली है, जिसमें मैंने इस साबूदाने के पाउडर को दो चम्मच जितनी ली है। गाइस, आप अपने स्किन के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्वांटिटी कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। तो नेक्स्ट जो चीज़ मैंने यहाँ पर ली है वो है वन स्पून जितनी ग्राम फ्लावर, जिसे हम बेसन भी कहते हैं। बेसन एक नेचुरल एक्सफोलिएटर है, एक बेस्ट क्लींजर है हमारे स्किन के लिए। गाइस, मैंने जो यहाँ पर साबूदाने को लिया है ना, एक्चुअली साबूदाना जो है ना, इसमें vitamin B six, iron, calcium ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं जो हमारे स्किन की टैनिंग को दूर करती है। अगर ना आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ढीली पड़ चुकी है, चेहरे पर चमक नहीं है, फाइन लाइन स्टार्ट हो रखे हैं, तो ये सारी प्रॉब्लम सैगो से आप दूर कर सकते हो। और नेक्स्ट जो मैंने यहाँ पर लिया है वो है रॉ मिल्क, मीन्स कच्चा दूध। तो आप यहाँ पर रॉ मिल्क लोगे और इसे आप थो, ना थोड़ी थोड़ी सी क्वांटिटी पे यहाँ पर डालकर मिक्स करोगे। मैं यहाँ पर रॉ मिल्क का इस्तेमाल करी हूँ। गाइस, अगर आप इसकी जगह पर दही का इस्तेमाल करना चाहते हो तो वो आप कर सकते हो, पर अगर आप रॉ मिल्क लेते हो तो ये इस रेमेडी के लिए बहुत पावरफुल होने वाली है। तो इसे मैं यहाँ पर अच्छे से अभी मिक्स कर ले रही हूँ। आपको ये थोड़ी सी लिक्विड ही लग रही होगी, पर ना थोड़ी देर के बाद आप देखोगे कि ये ना मिल्क को बहुत अच्छे से सैगो जो है वो सोक कर लेगी।
तो अब आपको इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है। गाइस नेक्स्ट जो चीज़ मैं यहाँ पर लेने वाली हूँ वो है मेरी फेवरेट हनी, शहद। शहद आपके स्किन को इंस्टेंटली ग्लोइंग बनाती है। ये एक नेचुरल मॉइस्चराइज़र है जिसे आप बिल्कुल भी यहाँ पर स्किप नहीं कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर वन टीस्पून जितनी यहाँ पर हनी का इस्तेमाल करा है। आप देख सकते हो ये कितनी ज़्यादा बटरी और सॉफ्ट लग रही है। एक्चुअली ना मैं जब इसे प्रिपेयर कर रही थी ना तो मुझे ऐसा फील हो रहा था कि कहीं मैं आइसक्रीम तो नहीं बना रही हूँ, ये इतनी ज़्यादा सॉफ्टी सॉफ्टी सी दिखाई दे रही थी। और जब इसे आप यूज़ करोगे ना तो आपकी स्किन भी बिल्कुल ऐसी ही सॉफ्टी सॉफ्टी सी होने वाली है। और आप इसे रेगुलर यूज़ करोगे तो आपके स्किन पे जो वो fine lines, पिंपल्स, ये सारी प्रॉब्लम है ना वो बहुत बहुत फास्ट दूर होने वाली है। तो गाइस अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें और वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। अब मैं आपको इसे मेरे हैंड्स पे अप्लाई करके बताती हूँ। आप अपने फेस को सबसे पहले तो अच्छे से क्लीन कर लोगे और इसे ना, इस रेमेडी को आप वीक में थ्री टाइम बहुत आराम से यूज़ कर सकते हो। पर जब आप इसे अपने स्किन पे अप्लाई करोगे ना तो आप इसे थोड़ी सी, बहुत थोड़ी सी लाइट हैंड से रब करते हुए आप अपने स्किन पे इसे अप्लाई करोगे ताकि आपकी स्किन बहुत अच्छे से एक्सफोलिएट भी हो, आपके डेड सेल्स रिमूव होए और फिर आप अपने स्किन पे इसे 15 मिनट्स के लिए लगे रहने दोगे। आप देखोगे ना आपकी स्किन बहुत अच्छे से इसे पेनिट्रेट कर रही है और फिर आफ्टर 15 मिनट्स आप इसे वॉश कर लोगे। आप देख सकते हो मैंने यहाँ मेरे हैंड्स पे इसे अप्लाई करके बताया है और आप इसे अपने फेस पे, नेक पे, आप अपनी बॉडी पे इसे बहुत आराम से यूज़ कर सकते हो। इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होने वाली है और अगर फिर भी आपको कोई भी डाउट हो तो आप एक पैच टेस्ट ले सकते हो। आप देख सकते हो मेरी स्किन कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और शाइनी हो गई है। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें और silky beauty की एक स्वीट सी फैमिली का हिस्सा ज़रूर बने। So thanks for watching, see you in next video, bye bye.